हे अबरिबन दिस है अरवास खान और आज की वीडियो बहुत ही ज़ादा इंट्रस्टिंग होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ एक इंपोर्डेंट अपडेट सो गैस जो लोग चैनल पर नए हैं सो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसी के साथ स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो सो इस वीडियो में आप लोगों को बताने जा रहा हूँ एलिटा बैटल एंजिल के सिक्वल के बारे में और फैंस जो हैं वो पागल हो रहे हैं इसका सेकंड पार्ट देखने के लिए क्यूंकि फर्स पार्ट की कहानी चोड़ी ही ऐसी जगा गई थी खेर हम आते हैं टोपिक पर और सीधा बात करते हैं इसके सीक्वल के बारे में और इसकी रिलीज डेट के बारे में और मैकिंग तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि इसका सीक्वल आपको कब देखने को मिलेगा तो सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा इसके सीक्वल बनाने की प्लैनिंग अब तक हुई है या नहीं सो मूवी का फस्ट पार्ट आया था 14 फेब 2019 में जिसने कलेक्शन किया था 200 मिलियन के बजट में 400 मिलियन यानि दो गना बट जैम्स केमरोन जो कि इसके प्रोडियूसर थे इनको ये बजट कुछ रास नहीं आया क्योंकि वो तो लॉंग टर्म कर सोचते हैं और एक मूवी म में अमीर होना चाहते हैं जैसे इन्होंने टाइटैनिक और अफ़तार में किया सो अकॉर्डिंग टू दर जैम्स केमरोन जिन्होंने 2019 में कंफर्म किया कि अलीटा का सीक्वल बनाये जाएगा बस शर्त है कि वॉक्स ओपस कालेक्शन जो है कुछ बिलियन्स की फॉम में हो और इसी तरह किरिस्टोफर वॉल्ट्स जो अलीटा में आपको नज़र आये थे उन से पूचा गया कि इसके सीक्वल को कब देखने को मिलेगा तो इन्होंने भी यही कहा कि मैं कुछ नहीं कह सकता इसके सीक्वल के बारे में क्योंकि डिजनी और फॉक्स दोनों पर डिपे यानि 30 अक्टूबर को इसका फस्ट पार्ट थेटर में दुवारा रिलीज किया गया बट फैंस को सेकंड पार्ट का अभी भी कुछ बताया नहीं गया है सो गैस मेरे अकोर्डिंग अब तक तो इसका सीक्वल बनाने का इसके मेकर्स ने कोई प्लैन नहीं बताया है बट जैसे ही कॉविट पूरी तरह से खतम हो जाता है तो वैसे ही कुछ अपडेट हम लोगों को मिल सकती है इसके सीक्वल पर और आप लोगों को मैं यही कहने चाहूँगा कि आप लोग इसके सीक्वल का वेट ना करें किनकि सीक्वल अगर बनाने स्टार्ट भी कर दिया गया तब भी इसको रिलीज होते होते 2022 तो आई जाएगा सो गैस आई होब आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो I'm with her